हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको 2019 की आफटर ये एक रोमैंटिक मुवी एक्स्प्रेंट करने वाला हूँ किसी एक सही परसन से मिलने के बाद आपकी लाइफ किस तरह से चेंज हो सकती है आपका जो पुरा बिलिव सिस्टम जो कलत था ये सही कोई बना सकता है तो यही इस प्रिमाइज को लेकर आज की मुवी आती है अप्टर ये मुवी एक नॉवेल पर बेस्ट है और इसका सेकंड बार्ट भी अब आ चुका है और जब ये अवलेबल होगा तब हम इसे भी करेंगे तो चलिए इस मुवी को एक्स्प्रेंट करना स्टार्ट करते हैं इस मुवी की जो स्टोरी है ये हमारी मेन कैरेक्टर जिसका नाम अता है टेसा ये हमें सुना रही है टेसा हमसे कहती है कि जब मैं हार्डीन से मिली तब से मेरी पूरी लाइफ चेंज हो गई इसके बाद हम देखते है कि टेसा का ही स्कूल खतम हो चुका है कॉलेज के लिए वो अलग शहर जाना चाहती है उसकी मदर उसके लिए बहुत ही वरीड है पर फिर भी अपनी मदर को उसने मना ही लिया है टेसा का एक बॉइफरेंड भी होता है टेसा को उसके नए कॉलेज छोडने के लिए उसकी मदर और उसका बॉइफरेंड ये दोनों फिर जाते है टेसा कॉलेज को होस्टेल में रहने वाली होती है जब वहाँ उसकी मदर पोहस्ती है तो Tessa की रूमेट्स वहाँ हती है Tessa की रूमेट्स जब उसकी मदर देखती है तो उसे बहुत ही गलत लगती है यह रूमेट्ट भी Tessa से बात करती है और कहती है कि हम दोनों बहुत ही मज़े करेंगे Without ID उसे क्लब में भी वो लेकर जा सकती है Mother को यह बहुती bad influence लगता है वो directly Tessa को बाहर बुलाती है Mother कहती है कि तुम यहां नहीं रह सकती हम room change कर वालेंगे Tessa कहती है कि प्लीज ऐसा कुछ भी मत करो तुम मुझपर believe करो मैं कभी भी कुछ भी गलत चीज़े नहीं करने वाली Mother Tessa को कहती है कि सिर्फ तुमारा study important है इसी पर तुमें focus करना है Tessa भी हा कहती है और उसकी बाद उसकी मदर चली जाती है Tessa का boyfriend भी डर रहा होता है क्योंकि आप वो एक दूसरे से मिलनी पाएंगे तो उनकी relationship का क्या होगा Tessa फिर से अपने room में आती है उसकी roommate उसे पुछती है क्या कई बाहर चलना है पर Tessa अब मना कर देती है Tessa ने अपने साथ बहुत सारे books वगरा लाये है उसकी friend कहती है कि इतने books कोन लाता है Tessa बोलती है कि मैं bookish हो मैं हमेज अब उप पढ़ना मुझे अच्छा लगता है नेक्स डे फिर Tessa अपने class में जाती है वहाँ उसका एक friend बनता है जिसका नाम होता है Landon Tessa economics के class में गई होती है पर actual में उसे English पढ़ना होता है पर English पढ़ने से उसे अच्छी से job नहीं मिल सकेगी उसे जाने के लिए कहती है पर Hardin जो है उसके roommate का friend है Tessa को पहरे लगता है कि उसके roommate का ये boyfriend होगा पर उसके roommate कहती है कि हम दोनों सिर्फ friends है आज Hardin और Tessa की roommate ये दोनों party में जाने वाले है Tessa party में जाने के लिए मना करती है पर हार्डिन भी कहता है कि तुम्हें देखकर मैं party में तुम्हें imagine भी नहीं कर सकता रैसा एक book पड़ रही हो थी है Harling इसका spoiler देखकर वहाँ से चला जाता है रैसा बहुत सरा study करती है हमेचा उसके friends को party मिज़ाते हुए जाते होए जाते हुए दिखती है टेसा अपने फ्रेंड के साथ हार्डिन के पास बैठती है सब ड्रिंक कर रहे होते हैं पर टेसा ड्रिंक नहीं करती फिर भी उसके फ्रेंड उसे एक छोटा सा पेक बना कर दे दीते हैं इसके बाद यह गेम खिलने लग जाते हैं यह जो गेम है यह truth and dare का गेम है टेसा का जान साता है तो टेसा truth choose कर दी है एक लड़की उसे बुछती है कि ऐसा एक weird place बता जहाँ पर तुम intimate हो चुकी होगी टेसा uncomfortable हो जाती है सब को पता चल जाता है कि टेसा अब तक किसी के साथ भी intimate नहीं हुई है इसके बाद वो टेसा को dare देते है टेसा को कहते है कि हार्डिन को उसे kiss करना पड़ेगा हार्डिन उसके पास जाता है पर टेसा कहती है कि यह stupid game में नहीं खेलने वाली यह कही कर पाहर निकल जाती है उसे फिर उसका boyfriend का call आता है उसका boyfriend इस पर नाराज हो जाता है और इसके बाद इन दोनों का जगड़ा हो जाता है टेसा फिर इस party में शान्ती डूडने के लिए उपर की कमरे में आ जाती है इस कमरे में बहुत सारी books है उसकी जिस तरह से books में choice है तो जो भी इस room में रह रह रहा है उसके भी same ही choice है यहाँ पर फिर hardin आ जाता है hardin केता है कि मेरे room में तुम क्या कर रही हो जो books टेसा के हाथ में होती है उसका एक passage वो उससे सुनाता है टेसा उससे पुछती है कि क्या तुम ड्रंक हो hardin केता है कि मैं भी तुम्हारी तरह drink नहीं करता hardin उसके बहुत ही करीब आ जाता है टेसा पुछती है कि क्या तुम अभी भी गेम ही खेल रहे हो hardin केता है कि अभी भी तुमने डेर complete नहीं की है एक दूसरे के पास आकर एक दूसरे को किस करने वाले होते है तब यह टेसा कहिती कि यह गलत है और वहाँ से चली जाती है टेसा actual में hardin से बहुत ही attracted होती है नेक्स दिन literature के class में hardin और टेसा यह दोनों होते है इस class में एक book पर discussion होती है जिसका नाम होता है pride and prejudice यह भी एक romantic novel था इस book के बारे में discussion स्टार्ट होती है तो hardin से बूचा जाता है hardin की बातों से हमें यहाँ पता चलता है कि वो प्यारव बिलिव नहीं करता पर टेसा की बिलिव ज़रा अलग है इन दोनों की viewpoints में यहाँ ज़रा conflict हो जाती है टेसा hardin से बहुत ही चिट जाती है अपने friend landon के साथ यह पहार निकलती है यह उसे कहती है कि कैसा लड़का है ऐसे कौन बात करता है landon और hardin actual में related है hardin के father और landon की mother इन दोनों में अब शादी होने वाली है इसके बाद यह step brothers बन सकते है यहाँ हमें पता चलता है कि hardin chancellor का बेटा है next in में हम देखते है कि टेसा अपने friend के साथ बाहर आई हुई होती है उसकी friend एक tattoo बन रही है उसकी friend उसे कहती है कि तुम भी tattoo बन वा सकती हो पर टेसा कहती है कि अगर मेरी mother को पता चला तो उज़े मार ही डालेगी उसकी mother हमेशा सी उसकी life plan करती आई है उसका जो boyfriend ने उसकी mother ने ही choose किया है टेसा इससे frustrated है पर वो अपने mother की सब बाते मानती है नेक्स डेम देखते है कि टेसा जब cafe में होती है तो उसे hardin फिर से मिलता है वो टेसा से कहता है कि मैं तुमारे roommate का friend हूँ हम कभी न कभी तुम मिलने वाले ही है तो तुम मुझे ignore नहीं कर सकती वो उसका friend बनना चाता है वो टेसा से कहता है कि चलो मैं तुम्हें एक place दिखाना चाता हूँ टेसा पहले मना करते थी है पर फिर अपना mind change करती है hardin फिर उसे एक जंगल में लेकर जाता है यहाँ पर वो चलते जाते है और एक लेक के पास आजाते है टेसा को यह बहुती beautiful लगता है hardin अपना shirt उतारता है और लेक में कोच जाता है वो टेसा को भी बुलाता है टेसा पहले मना करती है क्योंकि उसके पास कपड़े नहीं है और hardin कहता है कि तुम मेरा shirt पहन सकती हो पानी में आकर टेसा hardin से बुशती है कि तुम इस world में किस से सबसे ज़ादा प्यार करती हो hardin कहता है कि यह answer तो easy है मैं सबसे ज़ादा अपने आप से ही प्यार करता हू hardin टेसा से बुशता है कि तुम्हेरे boyfriend का नाम क्या है टेसा कहती है कि उसका नाम Noah है यह उपर आते है तो hardin कहता है कि क्या तुमने यह सुना पुरा silence था यह सबसे ज़ादा peaceful है यह दोनों फिर एक दूसरे के करीब आजाते है टेसा फिर कहती है कि तुमने तो कहा था कि हम दोनों सिर्फ friends रहेंगे hardin बोलता है कि हम कभी भी friends नहीं रह सकते इसके बाद यह दोनों इक दूसरे को kiss कर लेते है यह पूल से बाहर आते है और hardin टेसा को touch करने लग जाता है कुछी seconds में उसे touch करना वो burn कर देता है टेसा उसे बुछती है कि तुम stop क्यों हो गए hardin कहता है कि हमारे बास बहुत time है इस relationship को वो slowly progress करना चाता है इसके बाद यह दोनों restaurant में आ जाते है एक दुसरे से बहुत बाते करते है टेसा उससे बुछती है कि तुम love पर believe क्यों नहीं करते है hardin कहता है कि of course मैं करता हूँ hardin फिर कहता है कि मेरी हर बात पर तुम believe मत करना hardin के friends फिर वहाँ आ जाते है इससे ज़रा awkward मेसूस होता है और टेसा को लेकर वहाँ से चला जाता है hardin कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है hardin कहता है कि अब मैं मेरे boyfriend से break up कर ले थी हूँ उस पर cheat करना गलत होगा hardin पलट जाता है और कहता है कि मैं तुमें date नहीं करने वाला वो dating पर believe नहीं करता टेसा को बहुत गुसा आता है और वहाँ से चली जाती है रात में फिर से उसे hardin के सबने आते है next day आता है तो टेसा का boyfriend उसे मिलने के लिए आता है टेसा इसे देखकर बहुत ही खुश होती है आज रात जंगल में एक wildfire है जहाँ सब लोग party के लिए आते है टेसा और उसके boyfriend भी बहाता है यहाँ पर सब लोग फिर एक game खेलने लग जाते है यहाँ पर hardin भी आया है एक लड़का टेसा से बत्तमीजी करता है और पीचे नहीं हट रहा होता hardin को उससा आता है वो इस लड़के को बहुत मारता है रात में हम देखते है कि टेसा का boyfriend आज रात उसके साथ ही रुखता है boyfriend सो जाता है तब टेसा को उसके friend Landon का message आता है हमें पता है कि Landon और Hardin एक ही घर में रहते हैं आज Hardin और उसके father का बहुत बड़ा जगड़ा हुआ है Hardin बहुत ही heart है इसलिए Landon टेसा को उसके पास बुलाता है Landon टेसा को सब कुछ situation बताता है जब Hardin और उसके father की fight हुई थी तो टेसा का नाम भी आ चुका था इसके financial situation बहुत ही खराब है और फिर भी उसके father किस तरह से जी सकते है आज Hardin ने बहुत सारी दारू भी भी होती है Hardin गुस्से में दारू की bottle तोड़ देता है टेसा उठाने लग जाती है तो इसके हाथ पे चोट आ जाती है Hardin जल्दी से उठकर उस पर मलम पट्टी विगरा करता है वो टेसा को कहता है मैंने तुमारे साथ जो भी सब किया इसके लिए मैं बहुत ही सौरी हू Hardin कहता है कि मैं गलत था मुझे लगता था तो मुझे डेटिंग नहीं करने जाए पर वो अब टेसा से मिल चुका है तो उसे टेसा के साथ ही रहना है Hardin फिर टेसा को अपने रूम में लेकर जाता है यह दोने एक दूसरे को किस करते हैं कडल करते हुए ही रात में सो जाते हैं सुबा जब टेसा उठती है तो उसके बॉइफ्रेंड के उसे बहुत सारे कॉल आया हुए होते है टेसा जल्दी से अपने बॉइफ्रेंड के पास बोशती है तो उसका बॉइफ्रेंड उसे बुशता है कि आचानक से रात में तुम कहां चली गई थी टेसा कहती है कि मेरे एक फ्रेंड को हेल्प की ज़रूरत थी है उसका बॉइफरेंड उसे पूछता है यह ऐसा कौन सा फ्रेंड था इन दोनों में बात ही हो रही होती है तब ही हार्डिन वहाँ जाता है टेसा का बॉइफरेंड सब कुछ समझ गया है वो गुस्सा होकर वहाँ से चला जाता है टेसा का ये boyfriend उसका paste friend भी है वो बच्वन से लेकर आज तक एक दूसरी के अच्छे friends रहे हैं उसका अपने boyfriend से breakup होता है तो उसे बहुत ही बुरा लगता है एक दो दिन वो किसी से भी बात नहीं करती इसके बाद हम देखते हैं कि टेसा हार्डिन से मिलने के लिए आती है ये दोनों rooftop पर बात करते हैं टेसा हार्डिन से कहती हैं कि वो मेरा बहुत ही अच्छा friend था पर तुम उससे बहुत ही जादा हो तुम मेरे life का एक बड़ा part बन चुके हो ये दोनों एक दूसरे के साथ हैंग आउट करने लग जाते हैं अलग-अलग जगा जाते हैं एक दिन जब ये लाबरेरी में होते हैं तो लाबरेरी ग्लोज होने के बाद भी ये ही वो छुप जाते हैं हार्डिन टेसा को एक romantic book पढ़कर सुनाता है इनकी relationship बहुत ही अच्छे से चल रहे होती हैं एक दिन टेसा और हार्डिन टेसा के रूम में make out कर रहे होते हैं तब टेसा की मदर वहा जाती है टेसा की मदर टेसा से बहुत निनारा से उसे कहती है कि तुम्हें पढ़ाई करने के लिए यहां बेजा था तुम यह सब क्या कर रही हो टेसा कहती है कि तुम गलत समझ रही हो मदर उसे कहती है कि अभी क्या भी तुम उसे break up कर लो टेसा यह करने के लिए मना कर देती है टेसा की मदर उसे कहती है कि अगर तुमने मेरी बात नहीं मानी तो तुम्हारे पैसे विगरा सब कुछ में बन कर दूंगी पर Tessa अभी भी ये मानने के लिए रेडी नहीं है Next day Tessa Hardin को एक जगा पर लेकर आता है उसे कहता है कि मेरे फादर की फ्रेंड की ये जगा है उसके फादर की फ्रेंड एक आर्टिस्ट है और वो अलग कंट्रे में रह रही है उसका एगर है पर कभी वो इसे विजिट नहीं करती Hardin टेसा को कहता है कि हम दोने यहां रह सकते है टेसा इसे लेकर सप्राइस्ट होती है Hardin कहता है कि मैंने सुना था कि तुम्हारी मदर तुम्हें सपोर्ट नहीं करने वाली इसे वाज़े से यह मैं अब रेंड करने वाला हूँ Hardin अच्छे से इस रिलेशन्शिप के लिए कमिट कर रहा है तो टेसा भी बहुत ही खुश होती है As a happy couple एक दुसरे को romantic stories पढ़कर सुनाते है Sunset देखते है अलग-अलग जगा पर जाते है एक दिन एक वरियम में आये हुए होते है Hardin टेसा से कहता है कि कभी-कभी मैं बिलिव नहीं कर पाता कि तुम मेरी लाइफ में हो वो टेसा से बहुत प्यार करने लग गया है उसे कभी-कभी लगता है कि टेसा को deserve नहीं करता पर टेसा उसे चुप कराते थी है उसे कहती ही कि ऐसा कुछ भी नहीं है इसके बाद हम देखते हैं कि Hardin के फादर की marriage का आज दीन आता है उसके फादर एक बड़ी party रखते है Hardin बहुती uncomfortable महसुस करता है पर उसे फिर भी वहाँ आना पड़ता है उसे support देने के लिए टेसा भी उसके साथ आती है टेसा Hardin के फादर से मिलती है उसे वो बाते करने लग जाती है Hardin के फादर टेसा से पुछते है किस subject में तुम master's कर रही हो टेसा कहती है कि मैं economics में कर रही हूँ पर actual में उसे literature में interest है Hardin के फादर कहते है कि अगर तुम्हें financial stability चाहिए तो मेरा एक friend है जिसकी publishing company है यहाँ पर तुम काम कर सकती हो टेसा को भी सुनकर अच्छा लगता है इसके बाद यह सब dinner table पर बैठते है तो Hardin के फादर toast करते है उसके फादर कहती कि मेरे life में बहुत सारे गलत चीज़े थी पर अब उनके जो new wife है उनसे जब वो मिले तो सब कुछ सही हो गया उन्हें जिने का एक नया रास्ता अब मिला है Hardin के बारे में भी बहुत अच्छी चीज़े उसके फादर कहते है Hardin इस पर भी गुस्ता हो जाता है वो टेसा से कहता है कि जब मैं छोटा था तो मेरे फादर हमेशाथ ड्रिंक करते थे कभी भी अच्छे फादर वो नहीं थे अब वो अचानक से कैसे वदल सकते है उसके फादर ने बहुत सारे लोगों से पैसे भी लिये थे इसी वज़े से उसके मदर को भी एक बार मार खाना पड़ा था उन्हें फादर को बहुत ही हेट करता है फादर का टोस्ट खतम हो जाने के बाद फादर हार्डिन से मिलने के लिए आते हैं हार्डिन अफसेट है और उनसे जगड़ा ही करने वाला है तब ही टेसा उसे रोक लेती है यह दोनों फिर डांस करते हैं जब घर बहुचते हैं तो पहली बार आज रात वो इंटिमेट हो जाते हैं इसके बाद नेक्स डे हम देखते हैं कि टेसा अपने कॉलेज में होती है तब ही उसे एक लड़की मिलने के लिए आती है जिसका नाम होता है Molly यह हार्डिन की ही एक फ्रेंड है टेसा से बुछती है तुम्हेरा पॉइफेंट कहीं दीखनी रहा हार्डिन की फ्रेंड को हार्डिन और टेसा की बीच में जो रिलेशन्शिप है इसके बारे में पता नहीं है टेसा कहती है कि मैंने उसके साथ ब्रेक अप कर लिया है यहां मॉली को पता चलता है कि टेसा और हार्डिन डेट कर रहे है इन दोन में बहुत ही awkward conversation होती है टेसा को है बहुत ही अजीब लगता है शाब में जब वो घर पर होती है तब हार्डिन के mobile और message आते है मॉली ने हार्डिन को उससे मिलने के लिए बुलाया होता है टेसा है messages देखती है और हार्डिन से कहती है कि वो तुमें क्यों बुला रही है हार्डिन कहता है कि तुम इसे ignore कर दो मैंने उसे reply भी नहीं किया है इसके बाद हार्डिन घर से बाहर निकल जाता है रात हो जाती है पर फिर भी वो घर पर नहीं आता टेसा को ओड़ेडी शक है ही तो घर से बाहर निकलती है हार्डिन का एक फ्रेंड उसे मिलता है टेसा उसे पुछती है कि हार्डिन कहा है वो फ्रेंड उसे हार्डिन की लोगेशन दे देता है टेसा उस restaurant में बहुत चाती है और वहां सब हार्डिन्स के friends वगरा हैं के पास वो बेटती है वो टेसा से बुझते है कि तुम अपने hostel के रूम में नहीं रह रही तुम कहां रह रही हो टेसा कहती है कि मैं और हार्डिन relationship में एक अलग जगा पर रह रहे हैं ये सुनकर मॉली को बहुत ही हर्ड मेसुस होता है क्योंकि वो हमेशा से हार्डिन को पसंद करती थी ये टेसा को कहती है कि मैं सब कुछ चीज़े पता नहीं है तब ही हार्डिन वहा जाता है हार्डिन को ओब जानना है कि मॉली क्या कहना चाती थी हाइटीन टेसा को बाहर लेकर जाना चाता है पर यहीं रुखती है मॉली हाडडिन से कहती है कि अबотоat को सब कुछ ससच बता दिती हैं वह कहती है कि जस राद हम ट्रूत और डेर खेल रहे थे तुं वहाँ हम हाग हमर्डिन को एक पता था और फिर भी तुमने कुछ भी नहीं कहाHardyn उसकी पीछे भी जाता है पर Tesa उससे कुछ भी बात नहीं करना चाहती है हाडीन उसे समझाता है कि मैंने तुम्हें जानने से पहले ये बेट लगाई थी हाडीन उसे बताना जाता है कि उसे बहुत प्यार करता है पर टेसा वहाँ से चली जाती है टेसा हर्ट होकर फिर से अपने घर आ जाती है अपनी मदर से स्वारी कहती है टेसा की मदर हमेशा उस पता है कि तुम कुभी मुझे हट नहीं कर सकती है उसने टेसा को माफ कर दिया है वो कहता है कि हम बड़े होते हैं अपने आपको डिस्कवर करते हैं इसमें कुछ बूरी चीज नहीं है यह दोनों फिर से एक दूसरे के आच्छे फ्रेंड्स बन जाते हैं टेसा को भी पब्ली इसमें एक बड़ा सा लेटर हार्डी ने टेसा के लिए लिखा होता है जो अपने टीचर को सब्मीट कर देता है टीचर यह पढ़ती है और टेसा को दे देती है हार्डी टेसा को जिस जगा पर पहली बार लेकर आया था लेक के पास वहां जाकर यह लेटर पढ़ने लग ज मुझे हमेशा से लगता था कि यह सब गलत है कभी भी मैंने इस पर बिलीव नी किया पर जब मैं तुमसे मिला तब से मेरी सब कुछ जादा प्यार करता है वो टैसा से माफी मांगता है टैसा पड़ती है और हार्डिन इसके पास आता है तैसा अब उसे माफ कर देती है यही मुवी इंड हो जाती है अगर आप को वीडियो अच्छा लगा तो प्लिस वीडियो को लाइक कर दीचेका बहुत सारी इस तरह की अपने आपका ख्याल रखिया है और आप अपने आपका ख्याल रखिया है